नमस्कार दोस्तों, चलिए दोस्तों reasoning के प्रश्न सॉल्व कराते हैं। यहाँ से देखिए छियासी नंबर आपके शुरू होते हैं। लिखा हुआ यहाँ दिए गए वेन आरेख में एक खेल प्रतियोगिता में भाग लेने वाले छात्रों की संख्या की रिपोर्ट दी गई है। उस प्रतियोगिता में केवल चार खेल आयोजित किए गए थे। यह वितरण चार खेल ए बी सी डी में भाग लेने वाले छात्रों की संख्या को दर्शाता है। वेन आरेख में दी गई जानकारियों के आधार पर नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। सभी लोग दोस्तों इस प्रश्न का आंसर दीजिए, क्या होगा? पूछा गया है कितने छात्रों ने कम से कम दो खेलों में भाग लिया? कितने छात्रों ने कम से कम दो खेलों में भाग लिया? सभी लोग इस प्रश्न का आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। देखिए दोस्तों कैसे लगेगा यहाँ पर, कम से कम बोला गया है ना, कम से कम, कम से कम का मतलब ये होता है कि अधिकतम भी हो सकता है, ठीक है ना। कम से कम दो खेल तो होने ही चाहिए और अधिकतम भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दो खेल अगर हम लेते हैं कम से कम, तो अगर इन दोनों खेल की अगर हम बात करते हैं कि ये वाला और ये वाला, तो इनके बीच में आप एक नंबर देख रहे हैं नौ। ऐसे ही अगर इन दोनों की अगर हम बात करते हैं, ठीक है ना, अगर इन दोनों की बात करते हैं तो ये हमारा कितना आ जाएगा, ठीक है ना, ये पाँच हो जाएगा, ये आठ, ये हमारा कितना लिखा हुआ था, थोड़ा सा एक बार और देख लेते हैं, ये छः लिखा हुआ था, ठीक है ना। तो हमें करना क्या है, ये जो नंबर्स है कम से कम ये वाला और ये वाला, ये वाला और बाकी ये भी, ये भी हमारा आ जाएगा। कम से कम दो बोला है, दो तो आ ही रहे हैं, इनको भी जोड़ लेंगे। टोटल ऐड करना है और कुछ भी नहीं करना था। नौ छः पंद्रह होता है, पंद्रह पाँच बीस, अब बीस और आठ अट्ठाईस, चार बत्तीस, एक तैंतीस, सात चालीस। तो इसका मतलब इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चौथा होगा, जिनका भी चालीस आया है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए सभी लोग इस प्रश्न का आंसर दीजिए। सत्तासी नंबर, निम्नलिखित चार विकल्पों में से एक का चयन कीजिए जो दूसरी जोड़ी को दी गई पहली जोड़ी के समरूप है। अब यहाँ पर देखिए सर्कल की अगर हम बात करते हैं, सर्कल हमारा इस तरीके से होता है, ये जो बाउंड्री होती है ना इसी को बोलते हैं मतलब सरकमफ्रेंस, ठीक है ना। इसी प्रकार अगर हम पॉलीगन की बात करेंगे, ये सरकमफ्रेंस एक तरीके से मान सकते हैं पेरीमीटर ही तो हुआ टू पाई। इसी प्रकार पॉलीगन का क्या हो जाएगा, पेरीमीटर। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर पहला। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए अवधारणा से रिलेटेड है, लिखा हुआ है प्रश्न में एक कथन और उसके दो तर्क हैं, फर्स्ट और सेकंड दिए गए हैं। आपको ये तय करना है कि दिए गए तर्कों में से कौन सा तर्क मजबूत और कौन सा तर्क कमजोर है। कथन लिखा हुआ है, क्या ग्रेजुएशन करने वाले छात्रों को अच्छी वित्तीय शिक्षा दी जानी चाहिए ताकि वे अपने भविष्य में अधिक कुशलता से धन का प्रबंध कर सकें। तर्क देखिए, हाँ बिल्कुल सही दोस्तों, हाँ सभी छात्रों में मूलभूत वित्तीय प्रबंधन कौशल की कमी है। नहीं, जबकि चिकित्सा कानून, ये बिल्कुल ये वाला नहीं होगा, इसका सही तर्क फर्स्ट वाला ही हो जाएगा, केवल तर्क फर्स्ट मजबूत है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, ये भी हमारा पूर्ण धारणा से रिलेटेड है और धारणा दी हुई है। नीचे कथन और उसके दो पूर्ण धारणा दी गई हैं, उत्तर को इस रूप में चुनिए। यहाँ पर देखिए पहला और दूसरा सब लिखा हुआ है, यहाँ पर पढ़िए। लिखा हुआ है इस देश में 18 वर्ष की आयु तक पहुँचने के बाद लोग मतदान कर सकते हैं। पूर्ण धारणाएं क्या हैं? स्वतंत्रता पहले कोई मतदान प्रक्रिया नहीं थी।
यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इन्होंने ऐसी कोई बात नहीं बोली, इतना सिर्फ बोला है इस देश में 18 वर्ष की आयु तक पहुँचने के बाद लोग मतदान कर सकते हैं, इसलिए इसका जो सही ऑप्शन होगा हमारा 18 वर्ष की आयु में मतदाता किसी भी व्यक्ति को वोट देने के बारे में परिपक्वता से निर्णय ले सकता है। इसका मतलब सेकंड वाला होगा, ठीक है ना। अब देखिए सेकंड कहाँ पे इसमें बोला है, यहाँ पर लिखा बी, यदि कथन में केवल पूर्ण धारणा, इसके लिए बी हम बताएंगे। बी देखिए कहाँ पर लिखा हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न बताइए, इसको देखिए नब्बे नंबर लिखा हुआ है हमारा, नीचे श्रृंखला दी गई है और पूछा गया है विकल्पों में से उत्तर को पहचानिए और कौन सा हमारा होगा। सभी लोगों के जवाब आ भी रहे हैं। चलिए इसका आंसर बताइए क्या होगा। हाँ सभी लोग इसको आंसर दीजिए। यहाँ पर दोस्तों ध्यान से देखेंगे ना, देखिए यहाँ पर हम आपको समझा देते हैं। यहाँ पर देखिए किस तरीके से आपको बताना है। यहाँ पर ये जो बड़ा वाला बना है ना, इसको इसको छू रहा है पहले नंबर वाले सर्कल को, यहाँ पर दूसरे वाले को छू रहा है। इसका मतलब तीसरा वाला जब आएगा ना तो तीसरी पोजीशन को छुएगा, यानी छोटे वाले को छूना चाहिए। तो छोटे वाले को कहाँ पे छू रहा है, यानी ये वाला, यानी बी नंबर। तो इसका जो सही आंसर होगा कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा। बी देखिए ऑप्शन में कहाँ लिखा हुआ है, ऑप्शन में चौथा लिखा हुआ है बी, यानी टिक हो जाएगा चौथा नंबर। चलिए इसको सभी लोग बताइए। लिखा हुआ है पचास लीटर पानी को टम्बलर ए से टम्बलर बी में डाला जाता है। टम्बलर बी के भरने के बाद उसमें से एक चौथाई पानी नीचे बह जाता है। टम्बलर बी की क्षमता बताइए। अब ये दोस्तों बताइए, पचास लीटर हमारा पानी है, ठीक है ना। आगे लिखा हुआ एक चौथाई अगर पानी बह जाता है तो कितना बचा, तीन चौथाई बचेगा। चार भाग में अगर एक भाग बह गया तो कितना भाग बचेगा रिमेनिंग, तीन बटा चार। इसी का तीन बटा चार निकाल लेंगे तो ये कितना आ गया, डेढ़ सौ बटे कितना आ जाएगा चार, डेढ़ सौ में चार का भाग देंगे यानी साढ़े सैंतीस लीटर। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर पहला। चलिए इसका बताइए, ये सीरीज का प्रश्न है, लिखा हुआ है पाँच पंद्रह एक सौ इस तरीके से लिखा हुआ है। अब आप देखिए पाँच त्रिका होता है पंद्रह, पंद्रह त्रिका होता है पैंतालीस, पैंतालीस त्रिका होता है एक सौ पैंतीस। इसी प्रकार एक सौ पैंतीस का हम तीन गुना करेंगे, तीन पचे पंद्रह, तीन त्रिका नौ एक दस, तीन एकम तीन एक चार, चार सौ पाँच, यानी इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर चौथा। अगला प्रश्न देखिए, लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है आप पूर्व की ओर मुंह करके खड़े हैं, आप दक्षिणावर्त दिशा में 100 डिग्री और फिर वामावर्त दिशा में 145 डिग्री घूमते हैं। अब आप किस दिशा की ओर देख रहे हैं। यहाँ पर देखिए डायरेक्शन पहले हम आपको बना देते हैं। डायरेक्शन आपको पता ही होगा, ये हमारा होता है पूरब, ये होता है पश्चिम, ये होता है उत्तर और ये होता है दक्षिण, ठीक है ना। इस तरीके से इसको और बना देते हैं। ये हमारा क्या होता है, उत्तर पूर्व होता है और ये हमारा क्या होगा, उत्तर और पश्चिम होगा, ठीक है ना। यहाँ पर क्या होगा, दक्षिण और पश्चिम होगा। यहाँ पर क्या होगा, दक्षिण और पूर्व होगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, लिखा हुआ है आप मुंह पूर्व की ओर करके खड़े हुए हैं, यानी इस तरफ हम मुंह करके खड़े हुए हैं। आगे लिखा हुआ है आप दक्षिणावर्त यानी घड़ी की दिशा में, घड़ी इस तरीके से चलती है, दक्षिणावर्त दिशा में सौ डिग्री, यानी यहाँ से हम सौ डिग्री घूम गए दोस्तों, यहाँ से नब्बे तो हो ही गया, थोड़ा मान लो और घूमे होंगे जरा से, यानी ये सौ डिग्री हो गया। फिर लिखा हुआ है वामावर्त यानी एंटी क्लॉकवाइज एक सौ पैंतालीस, यानी सौ तक तो यहीं तक हो रहा है, पैंतालीस यानी यहाँ तक हम पहुँच जाएंगे, ठीक है ना।
सौ तो यहाँ तक हो चुका था, पैंतालीस, ये हमारा इतना एंगल पैंतालीस होता है, यानी पैंतालीस, यानी सौ हो चुका है, ये पैंतालीस यानी एक्स्ट्रा यहाँ पे और आएँगे। तो पूछा गया है आपकी दिशा की ओर देख रहे हैं भैया, ये दिशा हमारी उत्तर पूर्व हो जाएगी। जिनका भी उत्तर पूर्व आ रहा है जवाब बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, और जिन्होंने टिक करके आए हैं बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, लिखा हुआ है विकल्पों में दिए गए शब्दों में से कौन सा शब्द D E N A I T अक्षरों में से किसी भी अक्षर का कितने भी बार प्रयोग करके बनाया जा सकता है। यहाँ पर देखिए D E N A I T लिखा हुआ है, तो देखिए D E T I N E D तो लिखा हुआ है। यहाँ पर M I N E, M तो कहीं है नहीं इसलिए हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। आगे देखते हैं टी, टी की कहीं चर्चा हो रही, ठीक है। एन, एन भी है, ई देखिए ई भी है, एन भी है, आई भी, आई भी है, ठीक है ना। डी और ई, डी ई हो गया हमारा, टी ई हो गया, एन हो गया, एन के बाद टी, टी आई ओ, ओ नहीं है यहाँ पर ना, तो ये भी नहीं हो सकता है, ठीक है ना, ओ यहाँ पर है नहीं। इस तरीके से हम बता सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक और वर्ड जी आया, ये भी नहीं होगा, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, 111 नंबर लिखा हुआ एक बूढ़ा व्यक्ति पूर्व की ओर चलता है, फिर दक्षिण की ओर मुड़ता है, वह फिर दाईं ओर मुड़ता है और चलने लगता है। अब वह किस दिशा में चल रहा है? सबसे पहले देखिए डायरेक्शन बना लीजिए। आपको पता है ये पूर्व है, यानी पहले पूर्व की ओर चलता है, फिर दक्षिण की ओर क्या करता है, मुड़ जाता है, फिर वो अपने दाईं ओर चलता है, यानी ये दिशा हमारी कौन सी होती है, इस तरफ चलेगा, तो ये दिशा कैसी होती है, पश्चिम। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी पश्चिम। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ यदि उत्तर पूर्व को पश्चिम कहा जाता है, दक्षिण पूर्व को उत्तर कहा जाता है, दक्षिण पश्चिम को पूर्व कहा जाता है और उत्तर पश्चिम को दक्षिण कहा जाता है, तो दक्षिण को क्या कहा जाएगा? सबसे पहले हम डायरेक्शन को बना लेते हैं। ये आपको पता होगा पूर्व होता है, ये पश्चिम होता है, ये आपका उत्तर होता है और ये आपका दक्षिण होता है, ठीक है ना। यहाँ पर इस तरीके से भी आपको पता होगा ये हमेशा, ये क्या होता है, दक्षिण पूर्व होता है और ये हम हमेशा दक्षिण पश्चिम बोलते हैं इसको, और इसको बोलते हैं उत्तर पश्चिम, और ये होता है उत्तर पूर्व। अब देखिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन में बोला गया उत्तर पूर्व को पश्चिम कहा जाता है। उत्तर पूर्व हमारा ये है और इसको पश्चिम कह रहे हैं। ये कितना डिग्री का एंगल होगा टोटल आपको पता होगा, ये 90 होता है यहाँ तक, ये 45 यानी 135, 135 हमारा कैसे घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज 135 एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। अब हमें पूरा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं है, ऐसे प्रश्नों को हमने इसके पहले जो प्रीवियस वीडियो कराया था उसमें बताया था कैसे करते हैं। दक्षिण को देखिए, इस टाइप के खूब सवाल हमने प्रैक्टिस सेट में कराया था। अब देखिए दक्षिण हमारा, दक्षिण देखिए ये है ना दक्षिण। अब दक्षिण को भी हम 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज क्या करेंगे, घुमा देंगे। एंटी क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो यहाँ पे पहुँच जाएँगे। यहाँ पे पहुँचने का मतलब हुआ यहाँ पे पहुँच गए, यानी ये हमारी डायरेक्शन कौन सी है, उत्तर पूर्व। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी उत्तर पूर्व होगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, लिखा हुआ है यदि ए और बी दो सेट या समुच्चय हैं तो ए यूनियन ये सॉरी इंटरसेक्शन का साइन होता है, ये लिखा है ए यूनियन बी और फिर डैश लगा हुआ है। देखिए डैश का मतलब ये होता है कि जो भी नंबर हमारे ए और बी में होंगे वो डैश लगाने से मतलब नहीं है, कॉमन नहीं है, यानी इन दोनों में कोई कॉमन ही नहीं है और यहाँ इंटरसेक्शन लग रहा है तो इसके साथ भी कोई कॉमन ही नहीं होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा फाइव। अगर यहाँ पर ये इंटर ये ये जो डैश लगा हुआ है ये ना लगा होता तब हम आंसर बताते ए, लेकिन डैश लगने की वजह से फाइव का काम करेगा, ठीक है ना। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा यानी फाइव। चलिए अगला प्रश्न देखिए, लिखा हुआ है एक विशिष्ट कोड में फोन को F R S L Q के रूप में कोड किया जाता है तो उसी कोड में नंबर को कैसे लिखा जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आप इस तरीके से सोच सकते थे या तेजी से भी लगा सकते थे, थोड़ा हम समझाने के लिए आपको लिख रहे हैं। यहाँ पर फ़ोन लिखा हुआ है, यहाँ पर एफ है, आर और एस एल और ये क्यू लिखा हुआ है। आप ध्यान से देखिए, ई के बाद एफ, पी के बाद क्यू, यानी जस्ट पी के बाद क्यू आता है, एक जोड़ेंगे, ई के बाद एफ आता है, बाकी में इनमें भी कुछ ना कुछ इनका डिफरेंस होगा। इस तरीके से देखेंगे ऐसे तो कुछ ना कुछ तो बनाएगा ही। चलो यहाँ से हमें सिंगल नंबर जो है, एच के बाद देखिए आई जे के एल, आई जे के एल एम पी क्यू, ये वाला सॉरी यहाँ एच एच यहाँ क्रॉस बनाएगा ना, एच के बाद क्या आएगा आई जे के, यानी तीन नंबर यानी के एल आया है इसी। चलो यहीं से हम पता कर लेंगे, पी का क्यू लिख रहे हैं, ई का एफ। चलो नंबर को देखिए, नंबर हमारा लिखा हुआ है N U M B E R, ठीक है ना। अब देखो आर लिखा है यानी आर के, आर इधर है ना, तो इधर क्या आएगा, एस आएगा कि नहीं आएगा, इधर ओ आएगा, यानी शुरू में एस आना चाहिए, लास्ट में ओ। देखिए कहीं लिखा हुआ, बिल्कुल लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर बी। पूरा चेक करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल यहीं से हम पता कर लेंगे। reasoning में यही होता है, कोडिंग डिकोडिंग में थोड़ा सा सॉल्व करने से हमें आंसर पता चल जाता है। यहाँ पर पूछा गया एच सी एफ बताइए, चार छप्पन दो चार का एच सी एफ होता क्या है, वो बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्या को विभाजित कर सकती है। यहाँ पर चौबीस से देखेंगे भाग देंगे तो नहीं कटेगा, ठीक है ना। या तो आप इसका डिफरेंस लेके और छोटी संख्या हो जाएगी और हम भाग दे के चेक कर लेंगे, या तो दोनों में चेक कर लीजिए, ठीक है ना। आपके पास कई ऑप्शन है लगाने के। चलो इसी के डिफरेंस ले लेते हैं, छः चार में घटाएंगे दो आएगा, पाँच आएगा, ठीक है ना, दो दो सौ बावन क्या चौबीस को काट पाएगा, बिल्कुल नहीं काट पाएगा। बारह काट पाएगा, बिल्कुल, बारह दूनी चौबीस, बारह कम बारह। बड़ी से बड़ी संख्या सबसे बड़ी वाली पहले चेक किया, ये नहीं काट पाया, बारह से काट पाया, इसका मतलब बाई ऑप्शन से लगाएंगे, ऑप्शन नंबर तीसरा यानी सी सही होगा, बारह। चलिए अगला प्रश्न, यहाँ पर पूछा गया था इकाई का अंक बताइए। इकाई का अंक में क्या बताया था हमने, यहाँ पर जो भी पावर होती है चार से भाग देंगे, चार से भाग देंगे तो शेष फल कितना आएगा, जीरो। जब जीरो आता है तो उसकी पावर चार लगाई जाती है, यानी जो भी लास्ट का अंक है, उन्नीस में लास्ट का अंक नौ है, इसकी पावर चार करेंगे, नौ गुणे नौ यानी इक्यासी, फिर इक्यासी चार बार, एक गुणे एक करेंगे यानी लास्ट डिजिट हमारा एक आएगा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यदि आज ये कैलेंडर का प्रश्न है, इस टाइप के भी हमने प्रीवियस वीडियो पे बहुत सारे क्वेश्चन कराए थे। यदि आज शनिवार है तो सत्ताईस दिन के बाद सप्ताह का कौन सा दिन होगा। अब देखिए सत्तावन दिन के बाद पूछा है, हमें करना क्या है, हम सत्तावन में सीधे सात का भाग देंगे, जो भी हमारा शेषफल आएगा एक आया और डे आया, यानी एक इसी के आगे जोड़ देंगे, शनिवार के आगे एक दिन क्या होता है रविवार। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दूसरी जोड़ी को पहली जोड़ी के समरूप बनाएगा? अब देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा पता करना है। एफ एच जे एल लिखा हुआ है, सी ई जी आई लिखा हुआ है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर हमारा कौन सा होगा, आप थोड़ा सा अगर ध्यान देंगे तो यहाँ पर देखिए एफ के बाद इन्होंने सी, चलो इसको छोड़िए, यहाँ पर देखिए सी डी, हाँ यहाँ से देखिए सी के बाद क्या आएगा, डी ई एफ, ठीक है ना। इसके बाद जो भी नंबर लिखा होगा यानी आई जे के एल, बिल्कुल आ रहा है जे के एल। और देख लो, चेक कर लो, ई के बाद क्या आता है, एफ जी एच, यानी दो नंबर छोड़ के तीसरा आ रहा है, यानी के के बाद देखो के के बाद क्या आता है, एल एम एन, बिल्कुल यहीं से हम पता कर लिया। इसका मतलब यही हमारा क्या हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर पूछा गया कौन सी उत्तर आकृति समस्या आकृति में दी गई आकृतियों की श्रृंखला को पूरा करेगी। अब आपको देखिए यहाँ पर बताना है कौन सा हमारा होगा। सभी लोग ध्यान से देखिए और इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। देखिए जिनका सही है अच्छी बात है, जिनको नहीं आया वो अपना आंसर मिला लीजिए। यहाँ पर देखिए इसको हम अगर क्लॉक वाइज घुमाते हैं, देखो एक खाना ये घुमा, फिर एक इधर घुमा, फिर ये इधर घुमा, इसका मतलब यहाँ पर काला आना चाहिए। काला कहाँ पर है, यहाँ पर। थोड़ा लाइन की संख्या भी गिन लेते हैं, यहाँ पर कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच है। इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा। इसमें हमारी पाँच ही हो रही थी, इसलिए ये तो पहले ही नहीं हो सकते थे, ठीक है ना, ये तो इस टाइप का दिया हुआ था, तो ठीक है। इसका आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर डी। डी देखिए कहाँ पे लिखा हुआ है, डी नंबर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ही सिंपल था, इस टाइप के भी हमने प्रश्न कराए थे। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है यदि आज शुक्रवार है तो अट्ठानवे के दिन के बाद सप्ताह कौन सा दिन होगा। इसमें कुछ करना ही नहीं था, सात से भाग देंगे रिमाइंडर जीरो आएगा, इसका मतलब इसका कुछ भी ऐड नहीं होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी शुक्रवार। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है हमारा उनतालीस छात्रों की कक्षा में रवि जो है, रवि लिखा हुआ है सुमित से सात रैंक आगे, यदि सुमित आखिरी से, सुमित आखिरी से लिखा हुआ है सत्रहवें स्थान पर है तो रवि की जो रैंक है प्रथम स्थान से क्या होगी। अब देखिए टोटल हमको पता है उनतालीस छात्र हैं, कितने उनतालीस हैं। लिखा हुआ है रवि जो है सुमित से सात रैंक आगे, यदि सुमित आखिरी से, सुमित देखिए ये सुमित मान लो आखिरी से सत्रहवें नंबर पे, कितने नंबर पर है, सत्रहवें नंबर पे है, मतलब आखिरी से लिखा है ना, आखिरी से, ठीक है, ये सत्रहवें नंबर पर है, आखिरी सत्रहवें स्थान पर है। और ये लिखा है रवि जो सुमित से सात अंक, सात अंक का मतलब ये हुआ कि सात रैंक आगे यानी सात इसमें और होगा, ठीक है ना, सात अंक आगे, तो सात और चौबीस यानी कितना हो गया टोटल, तो कितना हो गया चौबीस हो जाएगा ना इधर से, सात अंक अगर आगे है, लिखा नहीं है उनतालीस कक्षा छात्रों कक्षा में रवि जो है सुमित से, रवि जो है सुमित से सात रैंक आगे यानी सात रैंक आगे, ठीक है ना। दाएँ साइड से देखोगे सत्रह सात चौबीस हो गया, कितना हो गया चौबीस, टोटल पता है उनतालीस। पूछा गया है रवि के प्रथम स्थान से क्या होगा, इसमें इसको घटा के क्या करते हैं एक जोड़ देते हैं, इसको घटाएंगे तो कितना आएगा उनतालीस में चौबीस घटाएंगे तो नौ में चार गया पाँच यानी पंद्रह आएगा, इसमें से एक जोड़ा भी जाता है, ठीक है ना। आपको ये फार्मूला पता होगा जब भी निकाला जाता है एक छोर से, तो पंद्रह एक सोलह इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा यानी सी नंबर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। अब सभी लोग इसका आंसर दीजिए क्या होगा। देखिए इसमें बहुत ही सिंपल था, बी बी तो सभी में आ रहा है। और ध्यान दीजिए ए ई आई ओ यू इस टाइप का भी हमने इसके पहले वाले वीडियो पे क्वेश्चन कराया था वावल से लेकर। तो ओ के बाद हमारा क्या आएगा, बिल्कुल इसी पैटर्न पे कराया था। ओ के बाद बीच में क्या आएगा, ठीक है ना, ओ के बाद यू आना चाहिए। देखिए बीच में यू कहाँ है, ये वाला ऑप्शन नंबर तीसरा यानी सी हो जाएगा बी यू टी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है हमारा दिए गए शब्दों को सार्थक अनुक्रम में व्यवस्थित करना है। अब देखिए कैसे व्यवस्थित करेंगे। सबसे पहले क्या होता है, भारतीय पासपोर्ट, फिर उड़ान होगा, फिर आप्रवासन होगा, फिर विश्व कप जीतोगे, विश्व कप होगा, फिर शतक, ठीक है ना। तो एक दो तीन चार पाँच ही इसका हो जाएगा सीरियल से। इसका ऑप्शन नंबर कौन सही होगा, डी होगा, एक दो तीन चार पाँच। चलिए अगला प्रश्न देखिए, पूछा गया था चार विकल्पों में से विषम कौन सा है। अब देखिए विषम बताना, यहाँ पर एक डॉलर का दो हैज है, दो हैज एक डॉलर, दो हैज एक डॉलर, लेकिन यहाँ पर एंड का साइन बन गया, यानी सबसे पूछा गया विषम कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर डी। बहुत ही सिंपल प्रश्न था ये। अगला देखिए लिखा हुआ है चार विकल्पों में से एक विषम है, आपको बताना है विषम कौन सा है। यहाँ पर एक डिजिट है और दो सिंबल यूज किए गए हैं, एक डिजिट दो सिंबल, एक डिजिट दो सिंबल, लेकिन यहाँ पर दो, तो इसका जो सही आंसर होगा विषम ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है एक सौ छब्बीस नंबर लिखा हुआ है एक निश्चित कोड भाषा में रिनी मी, रिनी मिकी और सुकी को वी आर टुगेदर के रूप में लिखा जाता है। तो मिकी जो है, चलो इसको थोड़ा हम करके आपको दिखा देते हैं। ये देखिए ये रिनी है, समझिएगा ध्यान से, ये रिनी ऐसे ही समझ लीजिए, इसी पे समझा देते हैं। देखो इसी में समझिए, यहाँ पर देखिए दोस्तों ये जो लिखा है ना रिनी मिकी और सुकी, ठीक है ना, तीन नाम है ना, एक दो तीन, इसके कोड भी हमारे तीन, ये ऐसा नहीं है कि रिनी का हम मान लेंगे वी है, मिकी का आर, ऐसा नहीं है, ठीक है ना, ऐसा बिल्कुल दिमाग में मत रखिएगा। आगे लिखा हुआ है मिकी और लूसी और पिंकी का, ये लिखा हुआ है ऑल आर डिफरेंट, ठीक है ना। और इसी प्रकार लिखा हुआ है सुकी, लूसी और डेनी का लिखा हुआ है ऑल गेट टुगेदर। अब देखो हमें पूछा किसका गया है, क्वेश्चन पूछा क्या गया पहले ये देखते हैं। लिखा हुआ है लूसी का कोड बताइए। अब देखो लूसी वाले पहुंचेंगे, लूसी कहाँ कहाँ है। लूसी वाला देखिए, लूसी तो एक इसमें मिला है हमको, इस वाले लाइन में मिला है लूसी। और देखिए लूसी कहाँ मिल रहा है, एक इसमें भी मिल रहा है। अगर इसको पूरा ऐड कर दोगे तो एक लूसी इसमें भी आ रहा है। इसका मतलब इन दोनों में जो भी कॉमन होगा वो हमारा लूसी को बताएगा, बाकी और कोई तो कॉमन है नहीं। तो इन दोनों में चेक कर लो, इसमें वाली इस लाइन में दोनों में कॉमन क्या है, इनके ये लिखे हुए थे तीन नाम, इनके हमारे तीन नाम ये लिखे हुए, एक ये और दो ये, इन दोनों में देखिए कॉमन क्या है, ऑल है, ऑल यहाँ पर भी है, ऑल यहाँ पर भी है, गेट डिफरेंट है, कोई दिक्कत नहीं। इसी का पूछा गया तो कुछ भी नहीं करना था, बस लूसी में हमने कॉमन देखा ऑल है, इसका मतलब सौ परसेंट हम श्योर हो गए कि लूसी का जो कोड होगा ऑल होगा। देखिए ऑल कहीं दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही करेक्ट आंसर। चलिए में डी ई एस के डेस्क को डी ए बी लिखा जाता है, तो उसी कोड में पी आर ओ डी को क्या लिखा जाएगा। अब देखिए यहाँ पर डी ई है, डी ई है, आप ऐसा मत सोचिएगा कि पी आर पी आर होता तो हम ऑप्शन मार देते, पी आर तो लिखा नहीं है। देखिए कैसे लगाते हैं, सबसे पहले देखिए ये जो हमारा लिखा हुआ है ना डी ई एस के, सबसे पहले इनका कोड देखिए, डी का हमारा कितना होता है चार होता है, ई का क्या होता है नौ होता है, एस का हमारा कितना होता है उन्नीस होता है, ठीक है ना।
एस का उन्नीस होता है, के का हमारा ग्यारह होता है। अब देखिए यहाँ पर जो इन्होंने लिखा है ना डी, डी का यानी डी लिखा है सही है, यानी सिंगल डिजिट में लिख रहे हैं। अभी ये डबल डिजिट में लिखा हुआ है, इनको पहले सिंगल में बनाएंगे। सिंगल में कैसे बनाते हैं, जिन्होंने जिन्होंने भी यूनिट डिजिट पढ़ा होगा सम डिजिटल सम तो कर लेंगे। नौ और एक को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, दस, दस आएगा। दस के बाद अब एक और जीरो को फिर जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक जीरो को जोड़ेंगे तो कितना हमारा आएगा, एक आएगा। कितना आएगा, एक। देखो एक हमारा एक कोड है तो होता है कि नहीं होता। उसी प्रकार एक और एक को जोड़ेंगे दो, दो हमारा बी का कोड होता है कि नहीं होता। उसी प्रकार अब देखिए इसको भी हमें लिखना था पी आर ओ डी को। अब देखिए वैसे तो आप जानते हैं पी का कोड, ठीक है ना, पी का कोड हमारा कितना होता है, पी का कोड होता है सोलह, ठीक है ना, सोलह होता है। आर का कोड हमारा अठारह होता है। ओ के कोड की बात करते हैं तो पंद्रह होता है, ठीक है ना। और डी, डी तो हमारा रहेगा ही, लास्ट में डी हमारा रहेगा ही, डी का हमारा चार होता है। अब इनको सिंगल डिजिट में बनाना है। छः एक कितना होता है, सात, सात नंबर कोड हमारा किसका होता है, जी का होता है। किसका होता है, जी का, सात कोड जी का होता है। इनको जोड़ेंगे आठ एक नौ, नौ कोड हमारा किसका होता है, आई का होता है, यानी जी के बाद हमारा आई आएगा। पाँच और एक जोड़ेंगे छः, छः हमारा एफ का होता है, डी तो लास्ट में रहेगा ही। देखिए कहीं ऑप्शन लिखा हुआ है G I F D, G I F D यानी ऑप्शन नंबर तीसरा सही होगा इसका सी नंबर। चलिए अगले प्रश्न की तरफ, अट्ठाईस नंबर, गणेश नीता का भाई है, सोनल संदीप की बहन है जो कि रीता का बेटा है। रीता और नीता बहनें, सोनल की चाची कौन होंगी। देखिए यहाँ पर ब्लड रिलेशन का प्रश्न है, यहाँ पर लिखा हुआ है जो गणेश है हमारा, गणेश क्या है, नीता का भाई है, यानी नीता ये कौन है, फीमेल हो गई, यानी भाई बहन हो गए, ठीक है ना, ये भाई बहन मान लेते हैं। आगे लिखा हुआ है हमारा सोनल संदीप की बहन है, सोनल जो है संदीप की बहन है। चलिए आगे पढ़ते हैं, लिखा है जो कि रीता का बेटा है, यानी रीता और नीता क्या है, बहनें हैं, इसका मतलब रीता हमारा यहाँ कहीं आ जाएगा, ठीक है ना, ये दोनों कैसी हैं, बहनें हैं। इसका मतलब इसका बेटा कौन हो गया, संदीप हो गया। कौन हो गया, संदीप। लिखा नहीं है यहाँ पर, जो जो लिखा होता है इसके लिए होता है, यानी जो कि रीता का बेटा, यानी संदीप जो है इसका बेटा है रीता का, ये इसी के बहन हो गई सोनल, ये कौन हो गई, बहन हो गई, यानी ये सोनल हो गई, ठीक है ना, सोनल बहन हो गई। अब क्वेश्चन में पूछा गया है सोनल, सोनल की चाची कौन है, ठीक है ना, सोनल की चाची कौन है। अब देखिए सोनल की चाची कौन होगा, तो चाची कौन हो जाएगा इसका, चाची, हाँ ये वाली हो जाएगी, ठीक है ना, मौसी यानी चाची। इसका सही आंसर होगा नीता, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लिखिए पूछा गया था नीचे दी गई अक्षरों की श्रृंखला में बाईं ओर से तीसरे अक्षर और दाईं ओर से चौथे अक्षर के बीच में कितने अक्षर हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या आना चाहिए। सभी लोग कमेंट सेक्शन में इसका भी आंसर दीजिए। नीचे दी गई अक्षरों की श्रृंखला में बाईं ओर से तीसरा अक्षर, देखिए बाईं ओर से तीसरा अक्षर के आया और आगे लिखा हुआ है दाईं ओर से, दाईं ओर से चौथे अक्षर यानी चौथा अक्षर ये, इनके बीच में देखिए कितने अक्षर हो रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी नौ नंबर। इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर पहला नौ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
यहाँ पर लिखा हुआ है कौन सी उत्तर आकृति समस्या आकृति में दी गई आकृति की श्रृंखला को पूरा करती है। अब देखिए ध्यान से देखिए, ये जो लिखा हुआ है ना, इसी का थोड़ा सा मान लीजिए इसमें और जोड़ दिया गया ऐसे, तो पूरा कंप्लीट हो गया। फिर इतना ही पार्ट फिर आ गया। अब जब अगली बार आएगा तो पूरा ये क्या हो जाएगा, भर जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा इसका, डी नंबर हो जाएगा। डी नंबर देखिए कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर डी, यानी डी ही रहेगा। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस देखते हैं। लिखा हुआ है रानी और सोनाली 800 मीटर की एक गोलाकार मैदान में 10 किलोमीटर की दौड़ लगाती है। यदि उनकी स्पीड, देखिए स्पीड में यहाँ पर रेशियो दिया हुआ है दस अनुपात नौ। मान लीजिए गोलाकार मैदान है, यहाँ पर एक रानी है और एक हमारी क्या है, सोनाली है, दोनों इसमें एक ही लोग जीते जीतेगा रानी, तो लिखा है तो विजेता दूसरी धावक को इतनी बार पार कर लेगी। ठीक है, देखिए जब भी इस टाइप का सवाल हो सबसे पहले टाइम तो इनका सेम रहेगा, तो स्पीड का रेशियो क्या है दस अनुपात नौ। अगर हम डिस्टेंस की बात करते हैं तो वो भी हमारा कितना आएगा, इसमें इसका भी अनुपात वही हो जाएगा। ठीक है ना, जब टाइम कांस्टेंट होता है तो जो स्पीड का रेशियो होता है वही डिस्टेंस का। ऐसा करते हैं दो दो जीरो इसमें बढ़ा लेते हैं, यहाँ पर दो जीरो बढ़ाएंगे, यहाँ पर दो जीरो, यहाँ पर दोस्तों देख रहे हैं ना आठ सौ, आठ सौ मीटर लिखा हुआ है ना, ठीक है ना, आठ सौ मीटर लिखा हुआ है ये एक हज़ार। तो यहाँ पर देखिए जो एक राउंड हमारा है वो आठ सौ मीटर का है, आठ सौ मीटर का है, तो इसका ये मतलब हुआ दस अनुपात नौ तो लिखा ही था स्पीड का। तो अगर इनके बीच में अगर हम डिफरेंस देखें तो कितने का हो रहा है, एक हज़ार और नौ सौ में, यानी सौ का हो रहा है। ठीक है ना, सौ का हो रहा है। और हमें आठ सौ मीटर में चलेंगे तो कितना मतलब कितने यूनिट का अंतर हो जाएगा, आठ यूनिट का। ठीक है ना, आठ सौ में आठ यूनिट का अंतर हो रहा है। चलिए दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं दस अनुपात नौ, ठीक है ना, और यहाँ पर आठ यूनिट का अंतर हो गया, यानी इसी में अगर हम मान लेते हैं अगर एक हज़ार, ठीक है ना, एक हज़ार में अगर आठ यूनिट चलाएंगे तो आठ हज़ार हो जाएगा। ठीक है ना, और दौड़ हमारी टोटल दस दस किलोमीटर की है, इसका मतलब आठ हज़ार का जो होगा हमारा गैप है एक, ये कितना होगा बहत्तर सौ का। तो कहने के मतलब दूसरे राउंड में तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा आठ सौ में, यानी एक ही बार इनका मिलन हो पाएगा, एक ही बार। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा पहला ही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ निम्नलिखित चार विकल्पों में से उसका चयन कीजिए जो दूसरी जोड़ी को पहली जोड़ी के समरूप बनाता है। अब देखिए इसको तो आप ऐसे ही समझ सकते हैं, ये जो हमारा लिखा हुआ है ना दस उनतालीस छियासी, क्या लिखा हुआ है दस उनतालीस छियासी, इन्होंने रिवर्स लिखा, एक कल यहाँ पर लिख दिया, जीरो यहाँ पर आ गया, तीन यहाँ पे आ गया, और इसी तरीके से नौ यहाँ पे आ गया, आठ इधर आ गया, छः इधर आ गया, आ गया। तो इसी प्रकार देखिए दोस्तों यहाँ पर इसको लिखेंगे, सबसे लास्ट में क्या आएगा, नौ आएगा, नौ के बाद हमारा फिर कौन सा नंबर आएगा, छः आएगा। ठीक है ना, छः नौ देखिए लास्ट में कहाँ लगा हुआ है, ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा सी नंबर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ एक पासा लिया गया है, एक से लेकर छः तक की संख्याएं उसके फलकों पर लिखी गई हैं। संख्या एक और चार के फलक एक दूसरे के सन्निकट हैं। संख्या तीन वाला फलक संख्या छः वाले फलक के विपरीत है। आगे लिखा हुआ है इसके यहाँ पर आगे क्या लिखा हुआ है, विपरीत संख्या दो और संख्या चार फलक के विपरीत फलक में नहीं है, तो इनमें से कौन सा जोड़ा, इनमें से हमारा कौन सा जो जोड़ा है सन्निकट फलकों पर होगा। आपको इसमें सन्निकट फलक बताना है, इनमें से कौन सा होगा। देखिए कैसे लगाएँगे इसको, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। यहाँ पर लिखा हुआ है ना एक से लेकर छः तक तो होते ही हैं, संख्या एक और चार फलक एक दूसरे के सन्निकट हैं, यानी एक जो है और ये चार जो है ये क्या है, ये मतलब पास पास है, सन्निकट कह सकते हैं। ये कैसे हैं, सन्निकट है हमारे, ठीक है ना, पास पास यानी एडजेसेंट साइड है मतलब कह सकते हैं। और क्वेश्चन में बोला गया तीन वाला फलक जो है छः के विपरीत, यानी तीन जो है छः के विपरीत है। इसका क्या मतलब हुआ, तीन अगर छः के विपरीत हंड्रेड परसेंट हमारा फिक्स हो गया, यानी ऑप्शन नंबर दूसरा तो हो ही नहीं सकता है, क्योंकि सन्निकट पूछा गया है और विपरीत तो ये तीन और छः के विपरीत होता दिखेगा ही नहीं, तो इसलिए ऑप्शन नंबर तो हम इसको पहले ही कट कर देंगे। आगे देखिए यहाँ पर एक बात इन्होंने और बोला, संख्या दो जो है संख्या चार के विपरीत फलक नहीं है। अब देखिए एक के विपरीत हमारा क्या क्या हो सकता है, एक के विपरीत आपका क्या क्या हो सकता है, एक के विपरीत आपका दो भी हो सकता है, ठीक है ना। और यहाँ पर देखिए एक के विपरीत दो हो सकता है और इसके बाद हमारा और नंबर कौन बच रहा है, एक के विपरीत दो हो सकता है और चार का भी विपरीत, चार का विपरीत हमारा पाँच भी हो सकता है। एक का विपरीत दो हो सकता है और चार का विपरीत क्या हो सकता है, पाँच हो सकता है, ठीक है ना। चार का विपरीत पाँच, क्योंकि लिखा संख्या दो है, चार के विपरीत नहीं है, यानी दो चार का नहीं होगा, यानी ये विपरीत हो सकते हैं। तो प्रश्न क्या पूछा गया, कौन सा जोड़ा सन्निकट फलों पे होगा। तो देखिए एक का विपरीत दो है, ये तो है नहीं, चार पाँच ये भी नहीं हो सकता, एक दो चार पाँच भी नहीं हो सकता। इसका मतलब सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर चौथा डी, जिनका भी तीन और दो आया है बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा पजल टाइप का दिया हुआ है, बाकी कोई कठिन नहीं है। लिखा हुआ है मिस्टर बजाज मिस्टर देसाई, ठीक है ना। मिस्टर खान मिस्टर परमार और मिस्टर चोपड़ा एक पाँच मंजिल इमारत की अलग अलग मंजिलों में रहते हैं। सबसे नीचे की मंजिल को मंजिल एक के रूप में क्रमांकित किया गया है। मंजिल एक के ऊपर दो तीन चार पाँच इस क्रम से दिया गया है। मिस्टर देसाई मिस्टर खान के ऊपर वाली, लेकिन मिस्टर बजाज के नीचे वाली मंजिल में रहते हैं। मिस्टर खान और मिस्टर परमार के मंजिलों के बीच दो मंजिलों का अंतर है। मिस्टर खान मिस्टर चोपड़ा की ठीक ऊपर वाली मंजिल में रहते हैं। मिस्टर चोपड़ा जिस मंजिल में रहते हैं उसकी संख्या क्या होगी। अब देखिए दोस्तों इस सवाल में क्या है, ये लैंग्वेज में बहुत बड़ा लिखा हुआ है, पजल टाइम, बाकी कोई कठिन नहीं है। ऐसा करते हैं यहाँ पर हम पांच मतलब मकान बना लेते हैं, ठीक है। मंजिल एक दो तीन चार पाँच, ठीक है ना। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, अलग अलग मंजिलों में रहते हैं, ठीक है, यहाँ तक हो गया। आगे लिखा हुआ मंजिल दो और इसी क्रम तक है। मिस्टर देसाई जो है, मिस्टर देसाई जो हैं मिस्टर खान के ऊपर वाली, मान लेते हैं मिस्टर देसाई, देसाई को अगर हम मान लेते हैं यहाँ पर बैठा देते हैं तीसरे नंबर पे। अगर मिस्टर देसाई को मिस्टर खान के, यानी खान यहाँ नीचे रहेंगे, मिस्टर देसाई जो है मिस्टर खान के ऊपर वाले, लेकिन मिस्टर बजाज यानी बजाज यहाँ रहेंगे, बजाज कहाँ रहेंगे, इसके ऊपर, बजाज के नीचे वाली मंजिल में रहते हैं। मिस्टर खान और परमार, खान और परमार के बीच में, अच्छा खान या तो परमार सबसे ऊपर बैठेंगे, परमार कहाँ होंगे? ऊपर होंगे। अंतर है दो का, देखो अंतर भी हो गया। आगे लिखा हुआ है मिस्टर चोपड़ा कहाँ है? नीचे, यानी चोपड़ा सबसे नीचे वाली मंजिल में रहते हैं। तो पूछा गया उनकी संख्या कौन सी होगी? उनकी संख्या हमारे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा चौथा। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर पूछा गया था दिए गए चार चित्रों में से समूहों में से चित्रों और कौन से समुच्चय को एक समूह के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। अब आपको बताना था कौन सा होगा। आप सीधे आप ध्यान से देखेंगे, एक तरीके से आपका ये रेक्टेंगल टाइप बना रहा है, यहाँ भी रेक्टेंगल बना रहा है, यहाँ, लेकिन यहाँ नहीं। तो ये तो हमारे एक जैसे हो गए, ठीक है ना। तो पूछा गया कौन सा है, टू थ्री फोर, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका चौथा सही जवाब। चलिए इसका भी सभी लोग कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए। नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रस्थापित करने वाली संख्या हमारी कौन सी होगी। आप देखिए यहाँ पर अगर आप सोच रहे होंगे तेईस में पाँच का अंतर है, यहाँ दस का है तो यहाँ पंद्रह का होना चाहिए, है ना, तो लेकिन यहाँ फिर तिरसठ आना चाहिए। ऐसा लॉजिक लगाएंगे तो गलत हो जाएगा। कभी कभी क्या होता है, ये जो तीन दो पाँच है ना, इसी में देखिए इनका जो अंतर है, जो इनका योग फल हो रहा है, इन्हीं के बराबर होना चाहिए। आठ दो दस का अंतर इनके बीच में है कि नहीं है। इसी प्रकार आठ तीन जोड़ेंगे यानी ग्यारह, बासठ और अड़तीस के बीच में अंतर कितने का आना चाहिए, ग्यारह, यानी हम कह सकते हैं बासठ में से अड़तीस घटा देंगे, बारह में आठ गया चार, ठीक है ना, और पाँच में तीन गया दो, यानी कितना आ गया चौबीस। तो यहाँ पर देखिए नहीं, यहाँ पर जोड़ना होगा, सॉरी दोस्तों, ग्यारह है ना, तो ग्यारह अड़तीस में क्या होगा, जोड़ना होगा अड़तीस और ग्यारह, क्योंकि इनका जो इसमें ऐड किया गया था ना, तभी तो आपका ये आया था। इसमें जोड़ दीजिए आठ एक नौ यानी चार, यहाँ पर नंबर कौन सा रहा होगा, उनचास रहा होगा। कितना रहा होगा, उनचास। अब देखिए उनचास के बाद नौ चार तेरह होता है, और जैसे ही तेरह हम जोड़ देंगे, ठीक है ना, तो हमारा कितना आ जाएगा, बासठ आ जाएगा। चलिए इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा उनचास। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है आठ समरूप घन लिए जाते हैं जो उनमें से प्रत्येक विपरीत फलकों के एक जोड़े के लाल रंग, विपरीत फलकों के एक जोड़े हरे रंग और शेष दो फलकों के नीले रंग से रंगा जाता है। एक बड़े घन की आकृति के लिए इन आठ रंगों को, आठ घनों को एक साथ जोड़ा जाता है, तो बड़े घन के आकृति के फलक पर ज़्यादा से ज़्यादा कितने रंग हो सकते हैं। देखिए इस प्रश्न में कलर की बात हो रही है, कितने कलर हैं उतने ही रंग हो सकते हैं, तीन कलर की बात हो रही है, लाल नीला है ना, और हरा कौन सा है, यहाँ पर देखिए लाल लिखा हुआ था और कहाँ हरा और ये नीला, तो बस कुछ करना ही नहीं था। इसका आंसर हमारा ऑप्शन नंबर तीसरा यानी सी सही हो जाएगा, तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा हुआ है डाली की जो ऊंचाई है चंद्रा और फराह से क्या है, ज़्यादा है, और आगे लिखा हुआ है हमारा आनंद की ऊंचाई फराह से कम है, चंद्रा की ऊंचाई आनंद से अधिक है, डाली की ऊंचाई भरत से कम है। यह तुलना पांच दोस्तों के बीच की जाती है। यदि सबसे ऊंचा वाला सबसे पतला है और ऊंचाई के साथ वजन में वृद्धि होती है तो दूसरा सबसे मतलब ए, क्या लिखा, मोटा व्यक्ति कौन होगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है डाली, डाली की जो ऊंचाई, हम मान लेते हैं डाली की ऊंचाई जो है, क्या लिखा हुआ है, चंद्रा, यानी चंद्रा और फरहान यानी दोनों से क्या है, ज़्यादा है। चंद्रा और फरहान यानी दोनों से क्या है, ज़्यादा है। आगे लिखा हुआ आनंद, आनंद की जो ऊंचाई है फरहा से कम है, इसका मतलब फरहा जो है आनंद की ऊंचाई से क्या है, ज़्यादा है। आगे लिखा हुआ है चंद्रा की ऊंचाई आनंद से अधिक है, यानी चंद्रा भी हमारी किससे, आनंद से क्या है, अधिक है। आगे लिखा हुआ है सबसे, हाँ आनंद, डाली की ऊंचाई भरत से कम है, डाली की ऊंचाई जो भरत से कम है, यानी भरत इससे क्या रहा होगा, बड़ा रहा होगा, ठीक है ना। यहाँ तक आप सभी लोग समझ गए होंगे। आगे लिखा हुआ यह तुलना पाँच दोस्तों के बीच की जाती है, यदि सबसे कम ऊँचा वाला सबसे पतला, सबसे कम ऊँचा वाला सबसे यानी आनंद क्या है, सबसे पतला है, तो पूछा गया है। और ऊंचाई के साथ वजन में वृद्धि होती है, दूसरा सबसे मोटा, यानी ऊंचाई के साथ वृद्धि हो गई यानी मोटा हो जाएगा, तो दूसरे नंबर पे मोटा कौन सा आया, डी यानी डाली, डाली होगा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, जिनका भी बी किया है बिल्कुल सही किए हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, एक सौ उनतालीस नंबर लिखा हुआ, इस श्रृंखला को पूरा करने वाली आकृति की पहचान करिए। अब देखिए कितना सिंपल है, ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है। अगला नंबर किधर की तरफ आएगा, इस तरफ आएगा, पीछे की तरफ। देखो कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा, चौथा। आप देख ही रहे हैं सब क्लॉक वाइज तरीके से घूम रहा है, फोर्टी फाइव नब्बे डिग्री पे, पहले ये गया नीचे, अभी इधर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा इसका। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है हमारा, लिखा हुआ है दृश्य श्रृंखला को पूरा करने वाली आकृति की पहचान करिए, ठीक है ना। अब देखिए इसमें हमें पहचान करके बताना है कौन सा होगा, इसी टाइप का ये भी था ना। चलिए हाँ, इस श्रृंखला को आकृति, चलिए इसी टाइप का ये भी है, इसको भी देखिए बताइए। यहाँ पर देखिए ऊपर की तरफ जा रहा है, फिर नीचे की तरफ, तो अगला रोटेशन इस तरफ आएगा, यानी कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी सी नंबर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है सौ तिलियों वाली एक माचिस की डिब्बी ली गई है, पक्षी लंबाई के रूप में दो माचिस की तिलियों का उपयोग करके माचिस की तिलियों से घन बनाया गया है। अब देखिए दोस्तों, जैसे ही हमारा अगर ये घनाभ, ये क्या होता है, घनाभ होता है, इसको दो टुकड़े मतलब घन बनाया गया, मोड़ा गया, यानी डबल डबल हो जाएगा। हमें पता है घन में छः फलक होती है, यानी छः का डबल क्या हो जाएगा, छः तो है ही इसकी होती है, छः यानी ये बारह, टोटल बारह हो गई ना। तो लिखा क्या है आगे, आगे लिखा हुआ डिब्बे में कितनी माचिस की तिलियाँ हमारी बचेंगी। अब देखिए सौ हैं, छः छः होती हैं, इसका डबल हो जाएगा यानी बारह, बारह तो लिखा यहाँ पर देखते हैं, पक्षी लंबाई के रूप में दो माचिस की तिलियों का उपयोग करके माचिस की तिलियों से घन बनाया गया है। अच्छा ठीक है, अब यहाँ पर देखिए घन बनाया गया है, मान लीजिए दो है तो इसका डबल चार ही हो जाएगा ना। तो वै-, वैसे ही यहाँ पर देखिए जितना भी हमारा ये होगा, ग-, मतलब पहले जो घनाभ था उसको तो घन बनाए रहे हो, अच्छा शेप होती है, यानी सब में दो दो माचिस की तिलियाँ का उपयोग कर रहे हैं। तो पहले देखिए छः था तो बारह हो जाएगा, फिर बारह का डबल फिर होगा चौबीस, यानी सौ में से चौबीस घटाएँगे। इसमें बहुत हो सकता है बहुत सारे लोग समझ नहीं पाए होंगे लैंग्वेज। पहले देखिए पूरा ही घनाभ है ना, इसको जब तोड़ोगे तो इसका डबल तो होगा ही, ठीक है ना। और एक दो माचिस की तिलियाँ अगर एक लंबाई में यूज हो रहा है तो टोटल छः होती हैं फलकें, तो बारह दूनी चौबीस घटाएँगे, यानी इसका आंसर आएगा हमारा छिहत्तर नंबर, ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा डी।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है हमारा, एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए रमन ने कहा, रमन ने कहा तस्वीर में दिखने वाले जो पुरुष है मेरी बहन की बेटी के नाना है। तो पूछा गया रमन के बेटा बेटे का तस, तस्वीर के पुरुष वाले से क्या संबंध होगा। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये ब्लड रिलेशन का, कैसे लगाएँगे। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ना रमन, एक तस्वीर को इशारा करते हुए रमन ने कहा, ये मान लो रमन है, रमन ने इशारा करते हुए कहा दिखने वाले तस्वीर में दिखने वाले पुरुष मेरी बहन, यानी इनकी जो ये बहन होगी, इनकी जो ये बहन होगी, इनकी बहन की लिखा हुआ है रमन ने कहा तस्वीर में दिखने वाले पुरुष मेरी बहन की बेटी के नाना, यानी इनके नाना कौन हो गए, ये हो गए, इनके कौन हो गए, नाना हो गए, ठीक है ना। मेरी बहन क्या लिखा था, मेरी बहन की बेटी, यानी इनकी बेटी, इनकी बेटी के नाना, सॉरी इनकी बेटी के जो ये हैं, ये इनकी बेटी के जो नाना हैं, ठीक है ना, अगर ये नाना हो गए तो ये इसका मतलब राम के रमन कौन हो जाएँगे, ये पिता हो जाएँगे, ठीक है ना। क्वेश्चन में बोला गया है तस्वीर में दिखने वाले पुरुष जो मेरी बहन है इनकी बेटी के नाना है, तो इसका मतलब रमन के ये कौन हो गए, पिता हो गए। आगे लिखा हुआ है रमन के बेटे का, रमन के बेटे का यानी रमन के बेटा, रमन का बेटा मान लो ये कोई होगा, रमन के बेटा यानी रमन के बेटे का तस्वीर में दिखने वाले, अब देखो तस्वीर में दिखने वाले, अब मान लो कि पापा के पापा यानी कौन हो गया, तो पूछा गया है, क्या पूछा गया, दिखने वाले पुरुष से क्या, यानी पुरुष कौन लगे, ये कौन लगे, पुरुष। तस्वीर में दिखने वाले पुरुष का क्या रिश्ता है, यानी रमन के बेटे का ये पुरुष जो है दिखने वाले से क्या है, यानी बेटा कौन लगेगा, पोता लगेगा ना, हाँ ये पोता, इनके पापा के पापा कौन हो गए, पोता। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी है। निम्नलिखित चार विकल्पों में से उसका चयन कीजिए जो दूसरी जोड़ी की पहले सादृश्य जोड़ी के अनुरूप बनाएगा। अब देखिए दर्जी और सुई प्लम्बर, अब देखिए दर्जी जो है सुई के माध्यम से सिलता है ना, प्लम्बर, प्लम्बर यानी जो भी हम नल लगाते हैं उसके लिए हमें पाना की जरूरत पड़ती है, यानी इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा हुआ है निम्नलिखित चार विकल्पों में से उसका चयन कीजिए जो दूसरी जोड़ी को पहली जोड़ी के समरूप बनाएगा। अब यहाँ पर देखिए जुड़ना तोड़ना, तो विवाह हमारा तलाक, यानी ऑप्शन नंबर, ये तो बिल्कुल सिंपल प्रश्न था, आप लोगों ने कर लिया होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा हुआ है प्रत्येक विकल्प में एक सेट दिया गया है, उस सेट का चयन कीजिए जो अन्य सभी सेटों से क्या हो, भिन्न हो। अब यहाँ पर देखिए दस होता है, बी डबल होता है ना, बारह का डबल चौबीस होता है, और इसी तरीके से आ, ये आठ का डबल सोलह, लेकिन ये हमारा क्या हो जाएगा, ग्यारह लिखा हुआ है और ये तेईस, इसका डबल नहीं होगा, यानी इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर तीसरा यानी सी। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है बाईं ओर एक पैटर्न के साथ एक आकृति दी गई है, ध्यानपूर्वक देखिए और बताइए कि दाईं ओर से तीन चित्रों में से कौन सा इस पैटर्न के दाईं अर्ध हिस्से के समान दिखाई पड़ता है। अब देखिए इसी को अगर हम आधा अगर मान लेते बांट देते हैं, ठीक है ना, अर्ध हिस्से को, अर्ध हिस्सा मान लो ये, इस टाइप का शेप देखिए कहाँ दिख रहा है आपको, अरे थोड़ा काटेंगे ना, ये वाला दिखेगा। तो बस इसमें सीधे हम बोल देंगे ऑप्शन नंबर तीसरा यानी सी, कुछ करना ही नहीं था इसमें। रानी तीन दोस्त प्रशासनिक कार्यालय में अपने फीस के भुगतान के लिए कतार में खड़े हैं। रोहित कतार के आरंभ की नौवीं जगह पर खड़ा है, ठीक है ना। रानी अंत से चौदहवीं जगह पर है, यहाँ पर देखिए अंत से चौदहवीं जगह पर है, और यहाँ रानी आरंभ से लिखा हुआ था बीसवीं जगह पर है, और उनके बीच में लिखा हुआ चार छात्र हैं, रोहन और रोहित के बीच पाँच छात्र हैं। तो पूछा क्या गया है, अगर अदला बदली कर लेते हैं, ठीक है ना, तो पूछा गया है आरंभ से पंद्रहवें स्थान पर कौन होगा। अब देखिए इनके बीच में अगर हम टोटल निकालें, बीस और चौदह जोड़ेंगे टोटल यानी कितना आएगा चौंतीस, चौंतीस में एक कम कर लेंगे यानी तैंतीस तो आ गए, ठीक है ना। टोटल टोटल में से ये पाँच चार बैठे हैं इनके बीच में, एक ये हो गया दस, क्योंकि एक तो ये रोहन भी हो जाएगा तो दस इसमें घटा देंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा आपका तेईस आ जाएगा। तेईस के बाद अब इसके बाद इन्होंने बोला इनके बीच में भी क्या है, दस लोग हमने घटा दिया तेईस लोगों में। अब यहाँ से पूछ रहा है कि जगह बदल लेते हैं, यानी ये इधर आएंगे इधर आएंगे, चौदहवीं जगह पे है ना, तो यहाँ से कितना हो जाएगा चौदह पाँच पंद्रह यानी पंद्रहवीं। तो पूछा गया पंद्रहवें स्थान पे कौन सा आ जाएगा आपका, इसका आंसर आ जाएगा आपका पंद्रहवें स्थान पर रोहन हो जाएगा, ठीक है ना। इसको आप लगा लीजिएगा, बाकी रोहन ही आएगा। चलिए इसका सी नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए एक सौ उनचास नंबर लिखा हुआ, नीचे दी गई श्रृंखला के प्रश्न चिन्ह को प्रस्थापित करने वाली हमें संख्या बतानी है। अब देखिए इसको कैसे लगाएंगे, ये थोड़ा सीरीज का क्वेश्चन है। आप देखिए सबसे पहले यहाँ पर अगर हम आभास संख्या लेते हैं दो, ठीक है ना, दो तीन और ये पाँच और ये सात, कहीं ना कहीं आभास संख्याओं से पैटर्न पे सवाल जब ना आया करे समझ में तो इन्हीं पे गुणा भाग किया करिए, कहीं ना कहीं पैटर्न पता चल ही जाता है। अब यहाँ पर देखिए दो हमने लिख लिया, ठीक है ना। अब हमें करना क्या है, दो का स्क्वायर करेंगे, दो का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा चार, चार में से एक कम कर लेंगे तो कितना आएगा हमारा तीन, देखो तीन आ रहा था, ठीक है ना। दो का स्क्वायर हमने किया और उसमें से हमने क्या कर दिया, एक कम कर दिया, तो दो का स्क्वायर में से एक कम किया तो हमारा कितना आ गया, तीन आ गया, ठीक है। अब आगे देखिए, अब आगे हम क्या करेंगे, तीन का स्क्वायर करेंगे, तीन का स्क्वायर करेंगे, ठीक है ना, तीन का स्क्वायर करेंगे, जितना भी आएगा नौ, और ये जो नंबर आया था इससे मल्टीप्लाई करके फिर एक घटाएंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा सत्ताईस। अगली बार हम क्या करेंगे, पाँच का स्क्वायर करेंगे, पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, पच्चीस के बाद इस वाले नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे ना, पच या नौ तरीका कितना सत्ताईस एक छब्बीस, यहाँ पर छब्बीस आया था, तो पच्चीस गुणे छब्बीस करेंगे, जितना आएगा उसमें से एक हम घटा लेंगे, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा छः सौ उनचास, कितना आ जाएगा छः सौ उनचास। अगले पैटर्न पे आपका क्या होना चाहिए, पाँच तक हो गया, अगले पैटर्न पे सात, यानी सात का स्क्वायर करेंगे, सात का स्क्वायर तो आपको पता है उनचास होता है, उनचास के बाद जो ये नंबर आया है ना इससे मल्टीप्लाई करेंगे छः सौ उनचास से, और फिर लास्ट में क्या करेंगे, एक कम भी करना है, ठीक है ना। तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे सॉल्व कर लेंगे तो आपका इसमें आंसर आ जाएगा, कौन सा आ जाएगा इकतीस हज़ार नौ नहीं है इक्यासी, यानी ये इकतीस हज़ार आठ सौ आ जाएगा, ठीक है ना। इसका जो सही आंसर आ जाएगा इकतीस हज़ार आठ सौ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। इसको सॉल्व कर लीजिएगा।
चलिए लास्ट सवाल देखते हैं, 150 नंबर। लिखा हुआ है, सोनल ने पाँच सौ अस्सी रुपये में दस कटोरियाँ और बीस थालियाँ खरीदी। अगर प्रत्येक थाली की कीमत कटोरी की कीमत से पाँच रुपये अधिक है तो एक थाली की कीमत क्या होगी? सबसे पहले हम क्या करते हैं, कटोरी की कीमत मान लेते हैं। कटोरी की कीमत हमने मान लिया कितनी है, एक्स है, ठीक है ना। और थाली की कीमत क्या बोला है, थाली की जो कीमत है कटोरी की कीमत से पाँच रुपये अधिक है। कटोरी हमारी कितनी है, दस है। थालियाँ कितनी है हमारी, बीस है। अब आप करना क्या, टोटल पाँच सौ अस्सी रुपये में लेके आए ना, तो इसको लिख देंगे दस एक्स प्लस, यहाँ पर हमारा कितना आ जाएगा, बीस एक्स प्लस बीस पंचे सौ। इसको बेसिक से लगा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच सौ अस्सी इसको घटा लेंगे, यानी ये हमारा तीस एक्स बराबर कितना आ गया, चार सौ अस्सी। इसको सॉल्व कर लेंगे, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सोलह। यानी सोलह अगर हमारी क्या है, सोलह अगर हमारी इसमें कटोरी है तो यहाँ पर थाली पूछा गया सोलह पाँच इक्कीस, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा यानी सी नंबर। चलिए दोस्तों, अगर वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो सभी लोग लाइक शेयर भी कर दीजिए।